बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, मैथमेटिक्स का आपने यूनिट नंबर फोर स्टार्ट किया हुआ है और उसमें आज हम एक्सरसाइज 4.2 के ये कुछ लॉन्ग क्वेश्चंस हैं जो कि स्मार्ट सिलेबस में आपका क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फाइव शामिल हैं। ये इनकी स्टेटमेंट लिखी हुई है, ये आप अपने बुक से भी देख सकते हैं। स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको एक फार्मूला आज हमने देखना है कि अगर हमारे पास थ्री टर्म्स आ जाएं ए, बी और सी और उनका स्क्वायर लेना हो, यानी कि a plus B plus C का होल स्क्वायर, तो इसको हम कैसे खोलेंगे। और आपने इससे पहले a plus B whole square formula पढ़ा हुआ है, लेकिन बेटा वहाँ पे हमारे पास टू टर्म्स ए और बी होती हैं, लेकिन अगर हमारे पास थ्री टर्म्स ए, बी और सी आ जाएं तो इनका आपने स्क्वायर लेना हो तो ये हम कैसे खोलेंगे। इस फार्मूला को कहते हैं formula for square of a trinomial. Trinomial इसलिए कह रहे हैं कि आप यहाँ पे आपके पास थ्री टर्म्स आ रही हैं। उर्दू में इसको कहते हैं से रकमी जुमला के मुरब्बा का फार्मूला। तो से रकमी से मुराद है क्योंकि इसमें आपके पास लेफ़्ट हैंड साइड में टू टर्म्स हैं। जो आपके पास ए प्लस बी है उसको हम कहते हैं बायनॉमियल, क्योंकि उसमें टू टर्म्स होती हैं ए और बी। तो यहाँ पर क्योंकि ए, बी और सी थ्री टर्म्स आ रही हैं तो इनका स्क्वायर आपने कैसे लेना है देखें। सबसे पहले टर्म ए, ए का स्क्वायर, फिर दूसरी टर्म बी का स्क्वायर प्लस तीसरी टर्म सी का स्क्वायर, यानी कि जो तीन टर्म्स ए, बी और सी हैं आपने इनका स्क्वायर वैसे ही लेना है, A square plus B square plus C square plus अब आपने क्या काम करना है, टू के साथ मल्टीप्लाई पहली और दूसरी टर्म ए और बी को करना है, प्लस फिर टू के साथ मल्टीप्लाई दूसरी टर्म और तीसरी टर्म को करना है, बी को सी से मल्टीप्लाई किया, प्लस उसके बाद पहली और तीसरी टर्म सी ए या ए सी वो आप लिख सकते हैं। तो इसके बाद इसी चीज़ को लिखने का एक और अंदाज़ ये भी है कि आप इसको लिख सकते हैं A square plus B square plus C square. अब आप नेक्स्ट जो थ्री टर्म्स आ रही हैं उनमें से टू कॉमन ले सकते हैं, तो टू कॉमन लेने से ब्रैकेट में A B plus B C plus C A ये रह जाएगा। और इसी फार्मूला का यूज़ क्वेश्चन नंबर फाइव में और थ्री में है। तो आपने ये लॉन्ग क्वेश्चंस जो हैं बड़े अहम हैं, इनको याद करना है, इनको समझना है। तो इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा आइए इसको देखें। तो आइए चलते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव को हम जो आपकी बुक में एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर फाइव है इसको देखें। तो आपको गिवन इस क्वेश्चन में ये है कि if x plus y plus z is equal to twelve and x square plus y square plus z square is equal to sixty four, तो आपने फाइंड क्या करना है, find the value of x y plus y z plus z x. तो आपने इसकी कीमत मालूम करनी है। आइए चलते हैं इसी फार्मूला की हेल्प से। अब आप इस फार्मूला को ये सेकंड स्टेप में देखें तो यहाँ पे लेफ़्ट और राइट साइड में टोटल थ्री टर्म्स आपको नज़र आएंगी। लेफ़्ट हैंड साइड में a plus b plus c whole square, ये इस तरह के फॉर्म में एक्सप्रेशन लिखी है। राइट हैंड साइड में तीनों टर्म्स का सेपरेट स्क्वायर लिखा हुआ है, यानी a square plus b square plus c square plus two times फिर आगे a b plus b c plus c a, ये प्रोडक्ट लिखा हुआ है। तो इस फार्मूला की हेल्प से हमने इसी क्वेश्चन को सॉल्व करना है और इसमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो आप जानते हैं कि सॉल्यूशन में सबसे पहले आप क्या लिखते हैं, जो आपको क्वेश्चन में गिवन डाटा होता है। तो आपको गिवन ये दो वैल्यूज़ हैं, x plus y plus z is equal to twelve, फिर x square plus y square plus z square is equal to sixty four. तो आपने ये वैल्यूज़ लिखनी है। ये वैल्यूज़ लिखने के बाद अब हमने मालूम यह करना था कि x y plus y z plus z x, इसकी वैल्यू हमने फाइंड करनी है। तो अब हमारे पास क्योंकि एक्स वाई ज़ी ये थ्री टर्म्स आ रही हैं, इन थ्री टर्म्स को आपने लिखा इसका फार्मूला x के x plus y plus z whole square is equal to x square plus y square plus z square plus two into x y plus y z plus z x. ये एक्स जी या जी एक्स आप लिख सकते हैं क्योंकि ये दोनों टर्म्स क्या हो रही हैं, मल्टीप्लाई, और ज़रब में आप इनको आगे पीछे लिख सकते हैं। तो अब आप जानते हैं कि x plus y plus z की वैल्यू हमें ट्वेल्व गिवन है क्वेश्चन में, वो लेफ्ट हैंड साइड में लिख दें। फार्मूला के मुताबिक उसके ऊपर स्क्वायर मौजूद है, वो आप वैसे ही लिख देंगे। इज़ इक्वल टू ये जो फर्स्ट थ्री टर्म्स हैं राइट हैंड साइड में x square plus y square plus z square, इसकी वैल्यू भी आपको क्वेश्चन में गिवन है और वो है sixty four plus two into, अब यही वो एक्सप्रेशन है x y plus y z plus z x जिसकी हमने वैल्यू फाइंड करनी है। तो लेफ़्ट और राइट साइड में ये जो टर्म्स हैं इनके वैल्यूज पुट करने के बाद आइए इनको सिंप्लीफाई करते हैं। तो लेफ़्ट हैंड साइड में ट्वेल्व का स्क्वायर, बारह का मुरब्बा आप जानते हैं कि एक सौ चवालीस होता है, one forty four, sixty four वैसे ही लिखा गया, प्लस टू इंटू ये एक्सप्रेशन वैसे ही, क्योंकि हमने इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अब जिस चीज़ की हमने वैल्यू फाइंड करनी होती है उसको हम एक ही साइड पे रखते हैं, उसके साथ जितने कांस्टेंट होते हैं उनको दूसरी जानिब हम शिफ्ट करते हैं। तो सिक्सटी फोर इधर प्लस है तो उधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस। सिक्सटी फोर से पहले कोई अलामत नहीं लिखी, इसका मतलब इसकी अलामत पॉजिटिव होगी, इसको आप लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएं, उधर जाकर ये सिक्सटी फोर माइनस हो जाएगा। वन फोर्टी फोर में से सिक्सटी फोर माइनस किया तो आंसर आपका आ गया एटी।
इधर क्या टू इंटू ये एक्सप्रेशन रह जाएगी। अब आपने अगले स्टेप में क्या काम करना है कि ये एक्सप्रेशन अपनी ही जगह पे लिखें, ये टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, इसको आप लेफ़्ट हैंड साइड में जब लाएंगे तो इधर आकर डिवाइड होगा, क्योंकि ज़रब का उलट अमल क्या होता है, तकसीम। तो जब हम एटी को टू पर डिवाइड करेंगे, अस्सी को दो पे तकसीम करें तो आंसर आपका चालीस आ जाएगा। इस तरह से बाद में आप इस एक्सप्रेशन को लेफ़्ट हैंड साइड में लिख लें और फोर्टी जो आंसर है इसको राइट साइड में लिख लें, और यही आपकी वो रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन है, मतलूबा आपका वो जुमला है जिसकी आपने कीमत मालूम करनी थी। तो आपने देखा कि हमने इस a plus b plus c whole square के फार्मूला से किस तरह क्वेश्चन नंबर फाइव में जब आपको ये दो एक्सप्रेशंस की वैल्यूज़ गिवन थी तो तीसरी इसकी वैल्यू आपने फाइंड करना थी। इसके बाद आपने क्वेश्चन नंबर जो थ्री है बेटा उसको ख़ुद सॉल्व करना है, उसकी कोशिश करनी है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसके बाद बेटा आपका क्वेश्चन नंबर एट है एक्सरसाइज फोर पॉइंट टू का, इसको आपने देखना है कि if x minus y is equal to four and x y, ये प्रोडक्ट है, एक्स वाई लिखा हुआ है जिसका मतलब ये प्रोडक्ट है, हासिल ज़रब है, is equal to twenty one, then find the value of x cube minus y cube. तो ये हमें जब डाटा गिवन है तो इसमें आप देख सकते हैं कि x cube minus y cube की कीमत मालूम करनी है। तो अब आपको इसमें फार्मूला जो रिक्वायर्ड होगा वो क्यूब का फार्मूला रिक्वायर्ड है, तो उसको आपने देखना है। सबसे पहले आपने लिखना है जो गिवन आपको डाटा है, x minus y is equal to four, x y is equal to twenty one. ये लिखने के बाद आपने वो लिखना है कि to find the value of x cube minus y cube, कि हमें मालूम किसकी कीमत करनी है, x cube minus y cube की। तो हम ये फार्मूला क्यूब का जानते हैं, वो क्या है, x minus y whole cube is equal to x cube minus three x y into x minus y minus y cube. तो इस फार्मूला में हम लेफ़्ट और राइट साइड में इनकी वैल्यूज़ पुट करेंगे। तो लेफ़्ट हैंड साइड में आप देखें एक्स माइनस वाई आ रहा है, तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू आपको गिवन कितनी है, फोर, वो आप लिखेंगे, उसके ऊपर क्यूब वैसे लिखें, इज़ इक्वल टू इधर राइट साइड में एक्स क्यूब वैसे ही क्योंकि इसकी कीमत हमने मालूम करनी है, minus three into x y, x y की गिवन आपको वैल्यू है ट्वेंटी वन, ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई की वैल्यू लिखें फोर, माइनस वाई क्यूब को वैसे ही लिख दें। इसके बाद लेफ़्ट हैंड साइड में फोर का क्यूब, फोर के क्यूब से मुराद है चार को चार से तीन दफ़ा ज़रब देनी है, चार ज़रब चार सोलह, सोलह ज़रब चार चौंसठ, तो फोर का क्यूब आंसर आपका सिक्सटी फोर। आप इसको कैलकुलेटर से भी चेक कर सकते हैं, is equal to x cube. अब ये जो थ्री ट्वेंटी वन और फोर हैं इन तीनों को मल्टीप्लाई करें, ज़रब दें तो आपको आंसर मिलेगा टू फिफ्टी टू।
माइनस वाई क्यूब वैसे ही लिख दें। अब आपने x cube minus y cube की वैल्यू फाइंड करनी है। इन दोनों टर्म्स को इधर ही लिखा रहने दें। माइनस टू फिफ्टी टू इसको आप लेफ़्ट हैंड साइड में शिफ्ट कर देंगे तो इधर आकर ये पॉजिटिव हो जाएगी। तो चौंसठ और दो सौ बावन को जमा करने से आपका आंसर क्या आएगा? थ्री सिक्सटीन। तो आप इस एक्सप्रेशन को लेफ़्ट हैंड साइड में लिखें और जो आपका आंसर है वो राइट साइड में लिखें। याद रहे ये मैथमेटिक्स का एक असूल है कि आपने जिस चीज़ की वैल्यू फाइंड करनी है उसको आप लेफ़्ट हैंड साइड में लिखें, जो उसका आंसर है वो राइट हैंड साइड में। इस तरह से हमने ये क्वेश्चन नंबर एट को सॉल्व किया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर इलेवन एक्सरसाइज 4.2 का। इसको बेटा आपने ख़ुद सॉल्व करने की कोशिश करनी है, ट्राई your best, अगर नहीं होता तो फिर आपने बताना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में आपको गिवन डाटा है five x minus one over five x is equal to six. Then find the value of one twenty five x cube minus one over one twenty five x cube. ये एक वैल्यू आपको दी गई है, इसकी आपने वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसका सोल्यूशन देखें, हेयर आपको गिवन क्या है five x minus one over five x is equal to six. तो फाइंड किसकी वैल्यू करनी है? इस एक्सप्रेशन की, इसको आपने लिखा। अब हम जानते हैं कि यहाँ पे भी देखें बेसिकली एक्स और एक्स के ऊपर क्यूब है, तो हमें यहाँ से ये पता चलता है यहाँ पर क्यूब का फार्मूला हम यूज़ करेंगे। तो क्यूब का फार्मूला क्या अभी हमने देखा था, a minus b whole cube is equal to a cube minus three a b into a minus b minus b का क्यूब। तो अब ए की जगह पर फाइव एक्स माइनस बी की जगह पर वन ओवर फाइव एक्स ये लिखें। इसी तरह राइट हैंड साइड में भी ए की जगह पे फाइव एक्स और फिर ए की जगह पे फाइव एक्स, बी की जगह पे वन ओवर फाइव एक्स, ये वैल्यूज़ आप पुट कर दें, क्योंकि हमारे पास जो गिवन क्वेश्चन है उसमें five x minus one over five x is equal to six है। तो इसमें पहली टर्म ए आप फाइव एक्स कंसिडर कर लें, दूसरी term one over five x इसको बी कंसिडर कर लें। तो इस फार्मूला में ये वैल्यूज़ आपने यहाँ पे सेकंड स्टेप में पुट की। तो आइए इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो five x minus one over five x का होल क्यूब ये वैसे लिखा रहने दें, is equal to five का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव, यानी कि पाँच को पाँच से तीन दफ़ा ज़रब देंगे तो वह एक सौ पच्चीस आपको मिलेगा। एक्स का क्यूब वैसे लिखेंगे माइनस थ्री, ये फाइव एक्स और ये फाइव एक्स एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पे माइनस थ्री रह गया और ब्रैकेट में five x minus one over five x और ये लास्ट टर्म इसका वन का क्यूब वन आएगा, फाइव का वन ट्वेंटी फाइव और एक्स का एक्स क्यूब वैसे लिखेंगे। तो इसके बाद अब आपने कीमतें दर्ज करनी है पुटिंग वैल्यूज़, क्योंकि लेफ़्ट हैंड साइड में five x minus one over five x की वैल्यू हमें क्वेश्चन में सिक्स गिवन है।
ये लिखें लेफ़्ट हैंड साइड में सिक्स के ऊपर क्यूब, ये फार्मूले का वैसे ही लिखा आ रहा है। तो इधर आपने ये पहली टर्म और आखिरी टर्म को वैसे ही लिखना है क्योंकि इसी की हमने वैल्यू निकालनी है। तो five x minus one over five x की वैल्यू फिर वही सिक्स, सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो आंसर आपको मिलेगा एटीन और लेफ़्ट हैंड साइड में सिक्स का क्यूब लेंगे तो आपको आंसर मिलेगा टू सिक्सटीन। तो यहाँ तक आपको बात समझ आ गई है जी। तो यहाँ तक हमने जब सिक्स का क्यूब लिया तो two sixteen answer one twenty five x cube minus six three the eighteen minus one over one twenty five x cube, यहाँ तक हम पहुँच गए थे। अब आगे आपने देख, देखा कि इसकी वैल्यू हमने निकालनी है तो इसको हम वैसे लिखेंगे पहली और तीसरी टर्म को माइनस एटीन को हम लेफ़्ट हैंड साइड में ले आएंगे तो इधर आकर क्योंकि ये माइनस हो रहा है इधर आकर ये प्लस हो जाएगा। तो दो सौ सोलह में अठारह को जमा करें तो आपका आंसर क्या आएगा टू थर्टी फोर और ये one twenty five x cube minus one over one twenty five x cube, यही हमने एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी थी। इसको बाद में आप लेफ़्ट हैंड साइड पे लिख लें और जो आंसर है उसको राइट हैंड साइड में लिख दें। इस तरह से ये हमने क्वेश्चन नंबर थर्टीन सॉल्व किया है कि जिसमें हमें ये वैल्यूज़ गिवन थी और इसकी हमने वैल्यू फाइंड करनी थी।